आज हम बात करेंगे एक और दाकड कंपनी के बारे में जो काफी अच्छा डिविडन भी देती है और इनके फाइनेंशल रिजल्स भी आयते हैं काफी अच्छे और हो सकता है 2000% का जो है ये डिविडन दे सकती है क्योंकि 2018 में भी इसी टाइम पे 2000% का डिविडन दिया था और फेस वैल्यू जो है वो पाच रुपे का है और डिविडन जो बनता है 2000% के इसाब से 100 रुपे का बनता है आप एजली कलकूलेट कर सकते हैं और ये समौल केप की कमपनी है 1759 करोड का इसका मार्केट केप है पाच रुपे का फेस वैल्यू आप इजली देख सकते हैं 2018 में वाटर ओयल लेमिटेड इसका अगर आप देखेंगे आज ये 5020 के उपर चल रहा है 3% अप है 144 रुपीज इसका अगर लो देखेंगे 52 वीक का 4800 का लो हैं जो की लेटेस्ट है और हाइच 6824 का कि इस टॉक ने कंटिन्यूस इसका अगर आप चार्ट देखेंगे तो कंटिन्यूस ग्रो किया है लेकिन 2017-18 में एक स्टेबल रेट पे चला है और एक बार 8000 के भी पार गया था और दूसरी बार 5000 के लेवल पे चल रहा है अगर आपके पास है तो थोड़ा होल्ड करिएगा यहां से फिर से जो है एक अच्छा बाउंस बैग मिल सकता है इनके नतीजे भी काफी अच्छे आए और कंपनी भी काफी बढ़िया है लेकिन अगर आपको लगता है नीचे के लेवल पे मिलेग तो नीचे लीजेगा इसका अगर सेल्स का टर्नवर देखेंगे तो 316 करोड का रहा था डिसेंबर कौटर में और सेप्टेमर में 295 का और नेट प्रॉफिट भी अगर देखेंगे तो 20 क्रोड के नेट प्रॉफिट थे और लास्ट कौटर में 24.76 और 2007 से भी 5-6% की तो आना पक्का है तो यह आप लेटर देख सकते हैं टाइड वाटर ओयल कंपने लिमिटेट का इसका जो बोर्ड की मीटिंग है वह 14 मार्च 2019 को होने वाली है और 25 मार्च 2019 जो है वह रेकॉर्ड डेट है डिविडेंट के लिए तो अगर आपके पास ठॉक है तो मेरे सब्सक्राइबर दो दिन नीचे जाता है दो दिन उपर जाता है कि कि इलेक्शन भी है और यह टेंशन चल रहा है इंडिया पाकिस्तान का उस वजह से भी जो है इफेक गिर रहा है तो आज इसी के बारे में बोलना था वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा और अमार